गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं Richa आपकी हिंदी शिक्षिका। जैसा कि आप सभी को पता है, हम अपनी ऑनलाइन कक्षा में अपना पार्ट फोर अधिक बलवान कर रहे हैं। आज मैंने हमारा पार्ट फोर अधिक बलवान ख़त्म हो चुका है। आज उस पार्ट से संबंधित एक छोटी सी वर्कशीट या कार्यपत्रिका मैं आपको दे रही हूँ। आप सभी इस कार्यपत्रिका को अपनी उत्तर पुस्तिका में स्वयं करेंगे। आपको मैं इस कार्यपत्रिका के अंतर्गत सिर्फ प्रश्न प्रदान कर रही हूँ। अपनी अगली कक्षा में मैं आपको इसके उत्तर दूँगी। आप सभी इन प्रश्नों को कर मेरे पर्सनल नंबर पर मुझे व्हाट्सअप करें और मैं उसे चेक कर कर आपको दूँगी। चलो मैं एक बार बच्चों आपको इस कार्यपत्रिका को पढ़कर बताती हूँ कि आपको करना क्या-क्या है इस वर्कशीट को। आपका पहला प्रश्न है, कहानी के आधार पर वाक्य पूरा करो। आप सभी को मैंने अपनी पहले वीडियो में इस कहानी को पढ़कर बताया था। आपको कहानी के आधार पर इन वाक्यों को पूरा करना है। हवा और सूरज में डैश छिड़ गई। आपको पता है, बताना है कि हवा और सूरज में क्या छिड़ गई। अगला है, हवा की नज़र एक डैश पर पड़ी। हवा की नज़र किस पर पड़ी? सूरज डैश लगा। आदमी की डैश उड़ गई। आदमी ने उतार दिया। मतलब आपको इन प्रश्नों के उत्तर करने हैं, खाली स्थान या रिक्त स्थान को भरना है। आपका अगला प्रश्न है, सर्दियों में तुम कौन-कौन से कपड़े पहनते हो? किन्हीं चार के नाम लिखो। आपको उन कपड़ों के नाम लिखने हैं जो आप सर्दी के मौसम में पहनते हैं। आपका अगला प्रश्न है, गर्मियों में तुम कौन-कौन से प-, प-, कपड़े पहनते हो? किन्हीं चार के नाम लिखो। आपको गर्मी के मौसम में पहने जाने वाले चार कपड़ों के नाम लिखने हैं। अगला है, क्या तुम जानते हो पौधे को अपना खाना बनाने के लिए क्या-क्या चाहिए? चित्र देखो और लिखो। आपके सामने एक छोटा सा चित्र दे रखा है, आपको उसे देखना है और लिखना है कि पौधे को अपना खाना बनाने के लिए किन-किन चीज़ों की आवश्यकता होती है। आप कृपया इन चारों प्रश्नों के उत्तर कर मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड करें। धन्यवाद।